नमस्कार दोस्तों, मैं शिवानी आज के इस कारिक्रम में आपका स्वागत करते हूं आज का इस कारिक्रम बहुती विशेश होने वाला है आज के इस कारिक्रम में हम चर्चा करेंगे कंसंट्रेशन यानि कीकाग्रता जो लोग अपनी एकाग्रता यानि की कंसंट्रेशन को बढ़ाना चाहते हैं चहें वो बच्चा है या फिर वो बढ़ा है कोई भी अपना कंसंट्रेशन योगासन के मादम से बहुत ही असानी से बढ़ा सकते हैं तो ये हमें बताएंगे हमारे योग गुरू श्री ओमकार देव जी नमस्कार किसी भी कार्रे को सिर्व करने के लिए एकागरता का बहुत ही महतपूर्ण स्थान या भूमी का होती है कुछ विशेश योग अभ्यासों के मात्यम से हम चर्चा करेंगे और अभ्यास करेंगे कि किस परकार से आप बच्चों की कंसंट्रेशन को बढ़ा सकते हैं और इन अभ्यासों से बड़े भी लाब ले सकते हैं अधिकांश बच्चों की ऐसी समस्या होती है कि उनका मन पढ़ाई में नहीं लग रहा और इसी बात को लेकर माता-पिता भी बहुत चिंतित रहते हैं कि किस प्रकार उनका बच्चा अन्य विचारों से छुटकारा पाकर पढ़ाई में ध्यान लगा सके हैं इन सबी समस्याओं को स्मर्ण में रखते हुए हमने कुछ विशेश योग अभ्यासों की रूप रेखा तैयार की है तो अब इनका अभ्यास हम आरम करते हैं सांस खरते हुए भूजोंग असन शरीर को इस प्रकार से इस अवस्था में लाएं के वालब यहां से पूरी रीट की रटी को मुणते हुए गरदन उपर ठुटी को पूरा उपर की और खीचेंगे कोहनियां सीधी रहें पैर की पंजिय मिले हुए उंगलियां बाहर की और सांसों की गती समान में रूप से चलती रहे पूरी रीट की हटी मुणी हुई पेट छाती और गला खीचा गुआ लगभग 45 से एक मिनिट तक यहां पर शरीप को रूप के रखेंगे उसके बाद सांस को बहाँ छोड़ते हुए गोनियां मुड़ेंगे और ठुटी को जमीन पर रख देंगे यहां पर कुछ एक लंबे घहले सांस बरेंगे और इस आसन का अभ्यास दो से तीन बार तक करेंगे इतना अभ्यास यदि नियमित रूप से प्रती दिन किया जाए तो एकागरता को बहुत बढ़ाया जा सकता है अपनी बढ़ाई में मन को एकागर किया जा सकता है यह सवी अभिहास बच्चों के साथ साथ बड़े लोगों के लिए भी लाब प्रत कारे सित होते हैं इनका अभिहास करके आप अपने कारे छेत्र में अपने लक्षे को प्राप्त कर सकते हैं धन्यवाद